हाय एवरीवन, आज इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि Engineering Graphics का जो एग्ज़ाम आपका होने वाला है 9 जुलाई को, उसमें अच्छे Marks कैसे स्कोर कर सकें, या फिर जिनका पेपर प्रॉब्लम हो रहा है, नहीं पढ़ पाए हैं, वो कम टाइम में कैसे उसको क्लियर कर पाएँ। क्लियर कराने के लिए मैं उनको आइडिया देने वाला हूँ कैसे वो क्लियर कर सकते हैं कम टाइम में, और जो अच्छे से प्रिपरेशन कर लिए हैं वो और एक्यूरेट Marks कैसे ला सकते हैं। तो हम लोग डिस्कस करते हैं, कुछ पॉइंट्स मैंने सेलेक्ट किए हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम लोग देखते हैं क्या क्या है। फर्स्ट जो पॉइंट है वो है focus on accuracy. Focus on accuracy के कहने का मतलब क्या है कि जो हम लोग यहाँ पर बनाते तो हैं क्वेश्चन, बट प्रॉपर एक्यूरेसी के साथ नहीं बनाते। जल्दी जल्दी में क्या होता है, कोई लाइन जो प्रॉपर इंक्लिनेशन जो चाहिए, जैसे 90 डिग्री अगर चाहिए तो प्रॉपर 90 नहीं लगता है, पैरेलल्स लाइन चाहिए तो पैरेलल्स नहीं दिखते हैं, तो थोड़ा सा ये प्रॉब्लम वहाँ पर क्रिएट होता है, जिसकी वजह से आपके Marks कट होते हैं। एक्यूरेसी में ये भी हमारा कंसीडर होगा डार्क और लाइट का, तो डार्क और लाइट पर भी ध्यान देना है। जो पोर्शन प्रॉपर डार्क होना चाहिए उसे हम लोग डार्क रखेंगे, जो पोर्शन हमारा आंसर है, सॉल्यूशन है, वो डार्क दिखना चाहिए, और बाकी जो एक्स्ट्रा लाइंस हम लोग बनाते हैं जो बस हेल्प कर रहा है बनाने में, वो सब लाइट होना चाहिए, तो उन्हें हम लोग लाइट रखेंगे, इसका प्रॉपर हम लोग ध्यान देंगे। अदरवाइज़ Marks वहाँ पर कट होने का चांसेस रहता है, ज़्यादातर Marks एक्यूरेट नहीं होने की वजह से कट जाते हैं। सेकंड टॉपिक, मैंने कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको ऑलरेडी बताया था कि कम टाइम में अगर पढ़ना है तो कौन-कौन से टॉपिक हैं। वैसे सिलेबस में तो 6 यूनिट्स है, उस 6 को भी पढ़ना है, उसके बाद प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट को भी पढ़ लेना है जो मैंने ऑलरेडी कराया है। उसके बाद अगर कम टाइम में जिनको पढ़ना है, जैसे एक दिन का टाइम है हमारे पास, अगर हमें अच्छे Marks से या क्लियर पेपर करना है तो उनके लिए स्केल टॉपिक इंपॉर्टेंट है और आइसोमेट्रिक इंपॉर्टेंट है और ऑटोकैड इंपॉर्टेंट है। स्केल में आपको 2 स्केल पढ़ना है, और प्लेन स्केल है और डायगोनल स्केल है। अच्छे से उसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा, कैसे हम लोग बनाते हैं, कैसे डिवाइड करेंगे, ऑलरेडी लेक्चर्स में बताया हुआ है, प्रैक्टिस कर लीजिएगा। 2-3 क्वेश्चन प्लेन स्केल का अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा 2-3 बार, और डायगोनल स्केल का भी। उसी तरह से आइसोमेट्रिक है, तो आइसोमेट्रिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका हर एक क्वेश्चन को आपको ध्यान देना पड़ेगा। आइसोमेट्रिक स्केल भी इसका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आइसोमेट्रिक से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है आप लोग अच्छे से उसको प्रिपेयर कर लीजिएगा, उसको 2-3 बार देख लीजिएगा और थोड़ा सा प्रैक्टिस भी कर लीजिएगा कि कैसे कैसे हम लोग इंक्लाइन करते हैं, because बना तो देते हैं स्टूडेंट बट एक्यूरेट नहीं बनाने की वजह से नंबर कट जाता है। फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, और थर्ड अगर आपके पास और टाइम बचता है तो एक ऑटो कैड देख लीजिएगा। ऑटो कैड में भी सिर्फ स्टेप लिखना रहता है और लास्ट में उसको पेंसिल से ड्रॉ कर लेना होता है। तो स्टेप्स इसका नॉर्मल सा स्टेप है, थोड़ा सा अगर हम लोग लेक्चर को देखकर समझ लें तो हम लोग स्टेप इसको अपने माइंड से बना सकते हैं कि पहला लाइन क्या लिखाएगा, दूसरा लाइन क्या लिखाएगा। ऑलरेडी मैंने क्लासेस में भी सारा अच्छे से डिस्कस किया है और लेक्चर्स में भी कवर कर लिया है, तो आप लोग दोनों में से जहाँ से भी आप पढ़े होंगे वहाँ से आप देख लिए होंगे, या फिर आप लोग देख लीजिए कल। ये जो 3 टॉपिक है, 3 टॉपिक है आप लोग अच्छे से अगर देख कर चले जाते हैं और अच्छे से वहाँ पर सॉल्यूशन बना लेते हैं, because मैं तो अच्छे से पढ़ा दिया हूँ, बट अगर आप वहाँ से सही, वहाँ पर सही से नहीं बनाएंगे तो वहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट होगा। इसलिए थोड़ा सा ध्यान देना है। हम लोग टाइम लेकर अच्छे से, कल दिन भर का टाइम है, अच्छे से हम लोग पढ़ेंगे।
एक्यूरेसी के साथ एग्जाम में बना कर आएंगे, डेफिनेटली आप हंड्रेड परसेंट वहाँ पर पास हो, हो जाइएगा। अब आता है थर्ड ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव में थोड़ा सा पैटर्न चेंज किया है, जैसे फिलिंग the blanks दे दिया है और मैच the following दिया है। तो फिलिंग the blanks में थोड़ा सा ध्यान रखना है कि फिलिंग the blanks में देखेंगे दो ऑप्शन है फिलिंग the blanks में या सिंगल ऑप्शन है। दो ऑप्शन है तो दो ऑप्शन, दो अगर फिलिंग the blanks है एक ही क्वेश्चन में तो वहाँ पर ऑप्शन अगर चार है तो चार में से दो कोई राइट आंसर होगा, पहला में कोई एक ऑप्शन जाएगा और दूसरा में कोई एक ऑप्शन जाएगा। तो थोड़ा ध्यान देना है, अगर डबल है तो डबल वहाँ से आंसर सेलेक्ट करना है, बारी बारी से कॉमा देकर आंसर आपको लिख लेना है। कुछ बच्चे गलती क्या कर रहे हैं शुरू के एग्जाम में, गलतियाँ किया कि दो फिलिंग the blanks है बट एक ही आंसर उन्होंने लिखा है वहाँ पर, तो ये मिस्टेक आपको नहीं करना है because आपको क्वेश्चन आता हुआ रहेगा और आपसे मिस्टेक हो जाएगा। और मैच the following तो आपको पता ही है, जैसे कि ए का आंसर अगर वन है तो टू है तो सामने में एरो देकर टू लिख देना है, बी का आंसर अगर थ्री है तो सामने में आपको थ्री लिख देना है, सी का आंसर अगर वन है तो सी के सामने वन लिख देना है। मैच the following वो तो आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं मैच the following. उसके बाद डायमेंशनिंग है, तो जो भी आप क्वेश्चन बना रहे हैं जहाँ पर भी डायमेंशनिंग की रिक्वायरमेंट है वहाँ पर हम लोग डायमेंशनिंग अच्छे से करेंगे। आइसोमेट्रिक में कैसे डायमेंशनिंग करते हैं, ऑर्थोग्राफिक में कैसे करते हैं, ये सब ऑलरेडी मैंने बताया है। स्केल है तो स्केल में कोई अगर लाइन कोई डिस्टेंस शो करना है तो कैसे हम लोग वहाँ पर शो करते हैं ऑलरेडी बताया गया है। तो वो सब आपको छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान देना है, जो भी मैं लेक्चर में समझाया हूँ उसको अच्छे से एक्यूरेट एक्यूरेसी के साथ बनाना है। उसके बाद आइसोमेट्रिक व्यू और प्रोजेक्शन में काफ़ी बच्चे कंफ्यूज होते हैं। लास्ट सेमेस्टर में भी एग्जाम में आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन ऑफ सर्कल बोला था, बट बच्चे ने आइसोमेट्रिक व्यू ऑफ सर्कल बोला बना दिया है, तो वहाँ पर भी Marks आपको ज़ीरो भी मिल सकता है या दो तीन नंबर दे भी सकते हैं हार्डली छः नंबर में, या नहीं भी दे सकते हैं, ये उनके हाथ में है। इसलिए आपको ध्यान देना क्वेश्चन को, आइसोमेट्रिक के क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है, व्यू बोला है या प्रोजेक्शन बोला है थोड़ा ध्यान देना है। और व्यू प्रोजेक्शन में डिफरेंस ऑलरेडी आपको बताया गया है, तो वो आप लोग अच्छे से क्वेश्चन को पढ़कर समझकर ज़्यादा पैनिक होकर नहीं, रिलैक्स माइंड में बनाना है, एकदम टाइम को यूटिलाइज करके है और रिलैक्स माइंड से बनाना है। बट टाइम ऐसा भी ना हो टाइम क्रॉस कर जाए, बट थोड़ा सा ध्यान देते हुए बनाना है। और जिनको अच्छे Marks लाने हैं, कम टाइम में पास करना है, वो स्केल आइसोमेट्रिक ज़रूर देख लें, ये दो टॉपिक तो ज़रूर देख लें, स्केल आइसोमेट्रिक, और, और अगर टाइम बचता है तो ऑटो कैड भी थोड़ा सा देख कर चले जाएंगे तो पेपर आसानी से क्लियर हो जाएगा। और पीडीएफ ऑलरेडी अवेलेबल करा दिया गया है, स्केल का, आइसोमेट्रिक का, ऑटो कैड का सारे क्वेश्चन उसमें फिल किए हुए हैं। आप लोग उसको अच्छे से अगर टाइम है, अगर पढ़ चुके हैं तो ठीक अच्छी बात है, जो कम पढ़े हैं वो स्केल का क्वेश्चन, आइसोमेट्रिक क्वेश्चन वहाँ से देख लें और थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लें। और ऑब्जेक्टिव का भी पीडीएफ है और लेक्चर्स भी है, उसको दो तीन बार देख लीजिएगा, आंसर भी देख लीजिएगा, और अगर लेक्चर देखने का टाइम है तो आप स्पीड करके लेक्चर भी सुन लीजिएगा, जिससे कि आपके अच्छे Marks आ जाएंगे। और आपके एग्ज़ाम के लिए ऑल the best, अच्छे से एग्ज़ाम दीजिएगा फुल कॉन्फिडेंस में और प्रॉपर एक्यूरेसी के साथ आपको एग्ज़ाम देना है और अच्छे Marks लाना है। अच्छे Marks लाकर आपको अपने अपने Marks को शेयर करना है इस चैनल के कमेंट्स में या फिर टेलीग्राम के चैनल पर। और जिसको भी कुछ प्रॉब्लम हो रहा है टेलीग्राम पर आप मैसेज करके मुझसे पूछ सकते हैं, अगर आपके पास नंबर है मेरा तो नंबर पर भी पूछ सकते हैं। और आपके एग्ज़ाम के लिए all the best, thank you so much.